नमस्कार। आज का सेशन हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि हमारे आज के सेशन में हम यहाँ पे जो हमारा तीसरा पेपर है BELED 1st year का, जो कि लैंग्वेज एंड सोशल साइंस है, यानी भाषा और सामाजिक विज्ञान, इसके अंतर्गत हमारा जो तीसरा जो पहला चैप्टर था, पहला यूनिट थी, वो समाप्त हो गई है। अब दूसरी यूनिट की तरफ हम यहाँ पे देखेंगे। तो हमारा जो दूसरा यूनिट है वो है शाब्दिक और अशाब्दिक संप्रेषण, अर्थात verbal and non verbal communication के बारे में समझने का प्रयास करेंगे। तो देखिए, verbal and non verbal communication क्या होता है उसको समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, संप्रेषण शिक्षा की रीढ़ की हड्डी है। जो संप्रेषण है अर्थात जो कम्युनिकेशन है वो क्या है, शिक्षा की रीढ़ की हड्डी है। ये कोटेशन के रूप में आप यहाँ पे लिख सकते हैं। बिना संप्रेषण के अधिगम और शिक्षण नहीं हो सकता है, यानी बिना संप्रेषण के माध्यम से आप, आप ना ही शिक्षण विधि कर सकते, ना ही अधिगम, यानी अपने विचारों को दूसरे विचारों तक, दूसरे व्यक्ति तक पहुंचा सकते हैं। ठीक है, यानी संप्रेषण एक माध्यम है जिसके द्वारा अधिगम और शिक्षण विधियां संपन्न होती हैं। अब संप्रेषण दो शब्दों से मिलकर बना है, सम धन प्रेषण, अर्थात समान रूप से भेजा गया है। संप्रेषण को अंग्रेजी में कम्युनिकेशन कहते हैं। कम्युनिकेशन शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के कम्युनियस शब्द से, कम्युनियस शब्द से मानी जाती है, जिसका अर्थ होता है सामान्य बनाना। अतः संप्रेषण का अर्थ है परस्पर सूचनाओं और विचारों का आदान प्रदान करना। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहले पॉइंट में आप इसका जो है कोटेशन के रूप में लिख देंगे कि संप्रेषण शिक्षा की रीढ़ की हड्डी है, पहला पॉइंट। दूसरे पॉइंट के अंतर्गत आप लिखेंगे कि बिना संप्रेषण के अधिगम और शिक्षण विधि नहीं हो सकती है। और वहीं अगर संप्रेषण को शब्द को यहाँ पे लिख लेंगे कि संप्रेषण दो शब्दों से मिलकर बना है, समधन प्रेषण, अर्थात समान रूप से भेजा गया है। संप्रेषण को है अंग्रेजी में क्या है, कम्युनिकेशन हमने देखा। कम्युनिकेशन शब्द का जो उत्पत्ति हुई वो किस भाषा से हुई है, वो लैटिन भाषा से हुई है, जिसको कम्युनिस्ट शब्द मानी जाती है, जिसका अर्थ क्या होता है, सामान्य बनाना। अतः संप्रेषण का अर्थ हम कह सकते हैं कि परस्पर सूचनाओं तथा विचारों का आदान प्रदान है। ठीक है, अब देखते हैं कि कम मीनिंग ऑफ कम्युनिकेशन यानी संचार का अर्थ क्या होता है, उसको समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, संचार अर्थात कम्युनिकेशन शब्द लैटिन भाषा के कम्युनिको से बना है। ठीक है, यहाँ पे देखिए कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे हमने संप्रेषण देखा है, दूसरा हम देख रहे हैं संचार माध्यम। ठीक है, संचार का अर्थ समझने का प्रयास करेंगे। तो संचार जो है वो लैटिन भाषा कम्युनिको से बना है, C O double M U N I C O से बना है, जिसका आशय है आपस में बांटना, किसी वस्तु में साझा करना। संचार को संवहन तथा संप्रेषण भी कहते हैं। किसी वस्तु में साझा करना संचार की संवहन तथा संप्रेषण भी कहते हैं। एक दो तरफा प्रक्रिया है जिसमें अपने अनुभव की साझेदारी के लिए वक्ता को श्रोता तथा लेखक को पाठक की आवश्यकता होती है। यानी संचार के माध्यम से ही अपने हम विचारों और भावों को दूसरे व्यक्ति तक पहुँचाने का कार्य करते हैं। ये जो है ये दो तरीके से होती है। एक तो श्रोता यानी हमारे सामने जो बैठा व्यक्ति प्रत्यक्ष रूप से है उसको हम अपने भाषा के माध्यम से यहाँ पे संचार करेंगे, ठीक है, कम्युनिकेट करेंगे। दूसरा क्या है, दूसरा जो है लेखक है जो कि अप्रत्यक्ष रूप से वहाँ पे श्रोतागण होते हैं, यानी वो अपने विचारों और विचारों को जो है किताब के माध्यम में लिखता है और किताबें जो है वो श्रोतागण के माध्यम से या फिर कह सकते हैं कि जो पाठक होता है उसके माध्यम से वो किताबें पढ़ी जाती हैं, जिससे विचारों का आदान प्रदान होता है। तो इन दोनों पक्षों को भाषा की जानकारी होना आवश्यक है, यानी जिस भाषा में वो कवि बात कर रहा है उस भाषा को जानकार सामने वाले व्यक्ति भी होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि सामने वाला व्यक्ति पंजाबी बोल रहा है और अगले वाला व्यक्ति वो बंगाली समझता है, तो इस तरीके से नहीं हो सकता। तो इनमें दोनों पक्षों को भाषा की जानकारी होना आवश्यक है। जब तक श्रोता वक्ता की बात पर ध्यान देने का इच्छुक ना हो तब तक संचार या संचार की प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकती। यानी आप बकते रहिए, आओ आओ, वो सामने वाला आपका इच्छुक है नहीं सुनने के लिए, तो यहाँ पर संचार नहीं हो सकता, ठीक है। अब संचार में बात को किसी किसी अन्य व्यक्ति तक पहुंचाना होता है जो उसी अर्थ में समझ ले जिस अर्थ में कहने वाला व्यक्ति अपनी बात कहना चाहता है। तो हमने क्या देखा, एक बार शॉर्ट में हम इसको रिवाइज कर लेते हैं। संचार लैटिन भाषा कम्युनिकेट से बना है, पहला अर्थ। दूसरा हमने देखा जिसका अर्थ है आपस में बांटना और किसी वस्तु में साझा करना, ठीक है, अपने विचारों को आदान प्रदान करना। एक दूर एक दो तरफा प्रक्रिया है जिसमें अपने अनुभव की साझेदारी के लिए वक्ता को श्रोता और तथा लेखक को पाठक की आवश्यकता है। पहली बात हमने क्या देखी कि एक दो तरफा प्रक्रिया है, एक तरफा नहीं, ठीक है, एक तरफा नहीं, ये दो तरफा मोहब्बत है, अर्थात दो तरफा प्रक्रिया है जिसमें अपने अनुभव की साझेदारी के लिए वक्ता को श्रोता की तथा लेखक को पाठक की आवश्यकता होती है। दूसरी बात, अब इसी के अंतर्गत हमने देखा कि दोनों पक्षों को जो है वो भाषा की जानकारी होनी चाहिए, जिस भाषा में वक्ता बोल रहा है और श्रोता जिस भाषा को सुन रहा है, ठीक है। अब जब एक जब तक श्रोता वक्ता की बात पर ध्यान देने का इच्छुक ना हो तब तक संचार संचार की प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकती, सिंपल सी बात है। और संचार को बात किसी अन्य व्यक्ति तक पहुंचाना होता है, उसी अर्थ में समझ लें कि जिस अर्थ में कहने वाला व्यक्ति अपनी बात कहना चाहता है तभी वो बात समझ में आ सकती है। यानी मैं किस वे में कह रहा हूँ, अगर आप इस बात को समझ लेते हैं तो संचार का ये अच्छा माध्यम होगा। संचार की परिभाषाएँ कई कई विचारकों के द्वारा दी गई हैं, उसको हम देख लेते हैं। तो संचार की प्रमुख परिभाषाएँ निम्नलिखित है। एक पीटर बिरल थे, जिनके अनुसार पीटर बिरल, संचार एक ऐसी प्रक्रिया है जिसकी सहायता से व्यक्तियों पर संगठनों के मध्य सूचना इस रूप में संचारित की जाती है जिससे उसके फलस्वरूप उत्तर में प्रतिक्रिया प्राप्त हो। क्या कि संचार एक ऐसी प्रक्रिया है जिसकी सहायता से विद the help of व्यक्तियों पर व्यक्तियों पर क्या है, संगठनों के मध्य सूचना इस रूप में संचारित की जाती है जिससे क्या हो, जिसके प्रतिस्वरूप उत्तर हमें प्राप्त हो। ठीक है, सूचना प्रसारित की जाएगी और उसके उत्तर प्रति उत्तर में हमें उत्तर प्राप्त होगा।
वहीं विलियम क्यूमैन एवं चार्ल्स का जो है कहना है कि संचार दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य तथ्यों, विचारों या मनोभावों का विनिमय है। सबसे ईजिएस्ट है कि सब संचार क्या है कि दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य तथ्यों, विचारों या मनोभावों का विनिमय है। इसी तरीके से कोलियर्स एनसाइक्लोपीडिया के हिसाब से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति, एक प्राणी से दूसरे प्राणी या एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक सूचना का अंतरण ही संचार कहलाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप विलियम क्यूमैन का भी याद कर लीजिए और कोलियर्स एनसाइक्लोपीडिया का भी याद कर लीजिए कि संचार दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य तथ्यों, विचारों और मनोभावों का विनिमय है। वे विलियम क्यूमैन और चार्ल्स ने कहा था। और वहीं कोलियर्स एनसाइक्लोपीडिया ने कहा था कि जब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति, एक प्राणी से दूसरे प्राणी या फिर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक सूचना का अंतरण होता है तो वह संचार कहलाता है। ठीक है, न्यूमैन, ये भी इंपॉर्टेंट है। न्यूमैन एवं समर ने क्या कहा था कि दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य तथ्यों, विचारों, सलाहों या भावनाओं का विनिमय होता है। ठीक है, संचार के माध्यम से दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य क्या होता है, विचारों, सलाहों और भावनाओं का विनिमय होता है। वहीं लुइस ए एलन के अनुसार क्या था कि संदेश वाहन उस समस्त बातों का योग है जिन्हें एक व्यक्ति उस समय तक करता है जबकि वह किसी अन्य व्यक्ति के मस्तिष्क में कुछ स, आ, कुछ समझना चाहता है। यह अर्थ का पुल है। इसके अंतर्गत कहने, सुनने व समझने का एक विधिवत निरंतर प्रक्रिया चलती रहती है। लुइस ए एलन के अनुसार क्या कहा गया था कि संदेश वाहन उस समस्त बातों का योग है जिन्हें एक व्यक्ति उस समय तक करता है जब तक जबकि वह किसी अन्य व्यक्ति के मस्तिष्क में कुछ समझना चाहता है। यह अर्थ का पुल है। इसके अंतर्गत कहने, सुनने, समझने की एक विधिवत निरंतर प्रक्रिया चलती रहती है। ठीक है, यानी जब तक उसे प्रत्युत्तर में सेटिस्फैक्ट्री जो है आंसर ना मिल जाए तब तक वह वार्तालाप करता रहता है। लुइस ए एलन, यही संचार है। ठीक है, इसमें जो है क्या हमने बताया कि कहने, सुनने व समझने की एक विधिवत निरंतर प्रक्रिया चलती रहती है। आप न्यूमैन का याद कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तीन विचारक आप यहाँ पे याद ही रख लीजिएगा कि दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य तथ्यों, विचारों और सलाहों या फिर भावनाओं का विनिमय ही जो है संचार कहलाता है। वहीं कोलियर्स एनसाइक्लोपीडिया ने कहा था कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति, एक प्राणी से दूसरे प्राणी या फिर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक सूचना का अनंतरण ही संचार कहलाता है। वह विलियम क्यूमैन और चार्ल्स ने कहा था कि संचार दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य तथ्यों, विचारों और मनोभावों का विनिमय है। ठीक है, इस तरीके से आप यहाँ पे समझ सकते हैं। अगला जो विचारक है वो है एम डब्ल्यू कमिंग के अनुसार। तो संदेश वाहन शब्द संदेश एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को संचार करने की प्रक्रिया का विवेचन करता है। संदेश के अंतर्गत तथ्य, विचार, भावनाएं, सलाह सम्मिलित है, जिससे कि एक दूसरे के विचारों को आपस में समझ सके। ठीक है, यानी उन्होंने क्या कहा कि इनके अनुसार जो है संदेशवाहक शब्द संदेश एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को संचार करने की प्रक्रिया का विवेचन करता है। अर्थात संदेश के अंतर्गत तथ्य, विचार, भावनाएं, सलाह सम्मिलित है, जिससे एक जिससे एक दूसरे के विचारों को आपस में समझ सके। उपयुक्त परिभाषाओं के आधार पर निष्कर्ष रूप से कहा जा सकता है कि संचार या संवहन कम से कम दो व्यक्तियों के मध्य दृष्टिकोण अथवा सूचनाओं के विनिमय की प्रक्रिया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लास्ट में आप लिख सकते हैं, अतः यह मौखिक या लिखित हो सकता है। इन्होंने क्या बताया कि लास्ट में कि परिभाषाओं से अगर देखा जाए तो यह निष्कर्ष रूप से कहा जा सकता है कि संचार या संवहन जिसे हम कहते हैं कम से कम दो व्यक्तियों के मध्य तो होना ही चाहिए, ठीक है। दो मध्य, कम से कम दो मध्य, दो व्यक्तियों के मध्य दृष्टिकोणों अथवा सूचनाओं के विनिमय की प्रक्रिया है, यानी आपस में दृष्टिकोणों और सूचनाओं को साझा करते हैं और यह मौखिक या लिखित हो सकता है। इस तरीके से आप यहाँ समझने का प्रयास कर सकते हैं। अब बात करते हैं मुख्य विशेषताओं की, यानी डिफाइनिंग फीचर्स ऑफ कम्युनिकेशन, यानी संप्रेषण या संचार के मुख्य विशेषताएं क्या है, इसको समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, संप्रेषण की प्रकृति या विशेषताओं को निम्नलिखित प्रकार से देखा जा सकता है। देखिए, पहला क्या है, संप्रेषण सदैव एक गत्यात्मक प्रक्रिया होती है जो चलती रहती है, ठीक है, गति, ठीक है, गत्यात्मक प्रक्रिया मतलब गति के रूप में चलती रहती है। संप्रेषण सदैव गत्यात्मक प्रक्रिया है। दूसरा बात क्या है कि संप्रेषण प्रक्रिया, यहाँ पे क्या बताया गया है कि संप्रेषण प्रक्रिया परस्पर अंतःक्रिया तथा पृष्ठपोषण होना आवश्यक होता है, ठीक है, अंतःक्रिया और दूसरा पृष्ठपोषण होना आवश्यक होता है। संप्रेषण एक मनोवैज्ञानिक तथा सामाजिक प्रणाली है, इसको भी आप यहाँ पे देख सकते हैं मुख्य विशेषताओं के अंतर्गत एक मनोवैज्ञानिक, ठीक है, साइकोलॉजिकल एंड सामाजिक यानी सोशल प्रणाली प्रणाली है। संप्रेषण सर्वव्यापक है, बिना संप्रेषण के शिक्षण कार्य संभव नहीं है, ठीक है, क्या है ये सर्वव्यापक, हर जगह मौजूद है और बिना इसके शिक्षण कार्य असंभव है, ठीक है। संप्रेषण द्विपक्षीय होता है, एक संदेश देने वाला और दूसरा संदेश प्राप्त करने वाला। संप्रेषण के लिए संप्रेषित तथ्यों, सूचनाओं और विचारों आदि का प्राप्तकर्ता के लिए सार्थक होना आवश्यक है। साथ ही साथ में संप्रेषण में विचारों और भावनाओं का आदान प्रदान होता है। संप्रेषण एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है जो कम से कम दो व्यक्तियों के मध्य होती है। संप्रेषण में शिष्टता एवं नम्रता का प्रयोग किया जाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था, इसको आपको यहाँ पे रट ही लेना है, ठीक है। हमने क्या देखा कि संप्रेषण सदैव एक गत्यात्मक प्रक्रिया होती है। संप्रेषण प्रक्रिया में परस्पर अंतःक्रिया तथा पृष्ठपोषण होना आवश्यक है। संप्रेषण एक मनोवैज्ञानिक तथा सामाजिक प्रणाली है। संप्रेषण सर्वव्यापक है, बिना संप्रेषण के शिक्षण कार्य संभव नहीं है। संप्रेषण द्विपक्षीय होता है, एक संदेश देने वाला और दूसरा संदेश प्राप्त करने वाला। संप्रेषण के लिए संप्रेषित तथ्यों, सूचनाओं तथा विचारों आदि का प्राप्तकर्ता के लिए सार्थक होना आवश्यक है। साथ ही साथ में संप्रेषण में विचारों और भावनाओं का आदान प्रदान होता है और संप्रेषण एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है जो कम से कम दो व्यक्तियों के मध्य होती है। संप्रेषण में शिष्टता एवं नम्रता का प्रयोग होता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आपको रट लेना है। अब समझते हैं एम्स ऑफ कम्युनिकेशन यानी संप्रेषण के क्या उद्देश्य हैं, इस बात को समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, संप्रेषण मनुष्य की सबसे बड़ी आवश्यकता है, ठीक है। पहली बात, संप्रेषण मनुष्य की सबसे बड़ी आवश्यकता है, पहली बात। दूसरी बात, यदि विचारों, भावनाओं, उद्योगों और विचारों, भावनाओं, उद्योगों और अंतर्द्वंद्वों को प्रकाशित न कर सके तो वह मानसिक संतुलन खो बैठता है। अतः संप्रेषण मानसिक संतुलन और शांति के लिए भी आवश्यक है। देखते होंगे कि कई बार क्या होता है कि जो व्यक्ति बहुत शांत रहते हैं, ठीक है, जो उनको हृदयघात आने यानी हार्ट अटैक आने की ज़्यादा चांसेस रहते हैं, क्योंकि अपनी भावनाओं को, अपनी फीलिंग्स को वो व्यक्त नहीं करते। और जो व्यक्ति जो छोटी-छोटी बातों पर रो देता है या फिर छोटी-छोटी बातों को जो अपनी भावनाएं होती है वो उसको प्रकट कर देता है, तो वो क्या है, कहते हैं ना कि हल्का हो गया अंदर से। तो अपनी भावनाओं के एक तरीके से कहा जाए कि अपनी भावनाओं को व्यक्त कर दिया, उसने बाहर निकाल दिया, उससे क्या हो जाएगा, उससे वो फ्री रहेगा। इसके कारण इसी, इसी, इसलिए बताया गया है कि संप्रेषण मनुष्य की सबसे बड़ी आवश्यकता है। यदि विचारों, भावनाओं, उद्योगों, अंतर्द्वंद्वों को प्रकाशित न करे, न कर सके तो वह मानसिक संतुलन खो बैठता है। अतः संप्रेषण मानसिक संतुलन और शांति के लिए आवश्यक है, ठीक है। संप्रेषण के उद्देश्य के अंतर्गत हमने देखा जाए तो भावों के आदान प्रदान द्वारा उत्तेजित भावनाओं को शांत कर समाज में शांति और संतुलित बनाए रखना। ऐसे ही समाज में संगठन और ताकत होती है जिसके सदस्य अपने भावों का आपस में आदान प्रदान करते रहते हैं, ठीक है। तो क्या बताया गया है यहाँ पे इसके अंतर्गत कि भावों के आदान प्रदान तथा उत्तेजित भावनाओं को शांत कर समाज में शांति और संतुलन बनाए रखना, ऐसे ही समाज में संगठन और ताकत होती है जिसके सदस्य अपने भावों को आपस में आदान प्रदान करते रहते हैं। यानी यहाँ पे समझाने का प्रयास किया गया है कि भावों का आदान प्रदान तथा उत्तेजित भावनाओं को शांत करना, इससे क्या हो जाएगा, समाज में शांति व्यवस्था कायम रहेगी, ठीक है, और समाज हमारा जो क्या रहेगा वो शक्तिशाली रहेगा, जिसके सदस्य अपने भावों को आपस में आदान प्रदान करेंगे। अब जो व्यक्ति निर्भीक होकर अपनी सम्मति अथवा विचार प्रकट कर सकता है, जो अपनी भावनाओं को दूसरे के समक्ष प्रकट कर उन्हें अपने वश में कर लेता है, लाखों की भीड़ ऐसे कुशल वक्ता की बात एकाग्रचित होकर सुनती है और उसे प्रभावित होती है। यहाँ पे बताने का प्रयास किया गया है कि जो व्यक्ति निर्भीक होकर अपनी समस्ति, अपनी सम्मति अथवा विचार प्रकट कर सकता है, जो अपनी भावनाओं को दूसरे के समक्ष प्रकट करे, उन्हें अपने वश में कर लेता है, लाखों की भीड़ ऐसे कुशल वक्ता की बात एकाग्रचित होकर सुनती है, जैसे महात्मा गांधी, ठीक है, और उन्हें उससे प्रभावित होती है, ठीक है, एक अच्छा वक्ता थे कह सकते हैं आप। संप्रेषण का महत्व यहाँ पे समझने का प्रयास करते हैं। संप्रेषण का क्या महत्व होता है इसको समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, संप्रेषण प्रशासन का महत्वपूर्ण सिद्धांत है। किसी संगठन का कार्य के लिए संप्रेषण होना आवश्यक है। यदि संगठन की पूरी जानकारी होगी, उसमें रुचि होगी और लगाव होगा, शोध कार्य से पता चलता है कि संगठन का सफल संचालन तभी होता है जब उसमें काम करने वाले व्यक्ति सहयोग करे। और लोकतंत्र की यह पहली आवश्यकता है कि जनता प्रशासन से अधिक से अधिक मात्रा में जुड़े, इसलिए व्यापार तथा शासन दोनों क्षेत्रों में उत्तम संप्रेषण व्यवस्था होनी चाहिए। यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिएगा कि संप्रेषण क्या है, प्रशासन का महत्वपूर्ण सिद्धांत है, ठीक है। बिना संप्रेषण के प्रशासन आपका प्रशासन व्यवस्था नहीं चलाई जा सकती है।
अब किसी भी संगठन के कार्य करने के लिए संप्रेषण होना आवश्यक है। अब मान लीजिए कोई भी संगठन है, ठीक है, उसके कार्यों का संचालन करने के लिए संप्रेषण होना, व्यक्तियों में आपस में संप्रेषण होना अति आवश्यक है, ठीक है। अब यदि संगठन की पूरी जानकारी होगी तभी उसमें रुचि होगी और लगाव भी होगा। यदि आप संगठन के बारे में नहीं जानते तो आप संगठन से क्यों जुड़ना चाहेंगे, ठीक है। मान लीजिए आरएसएस के बारे में आप नहीं जानते, ठीक है, आप उससे क्यों जुड़ना चाहेंगे। अब कोई व्यक्ति आरएसएस के बारे में बताता है या फिर किसी भी संगठन के बारे में आपको बताता है तो आपने उसकी खूबियों को जाना, कमियों को जाना, तो अगर आपने खुद से एनालिसिस किया, अगर आपको अच्छा लगेगा तो डेफिनेटली वो जाएंगे, ठीक है। अब इसके लिए एक अच्छा वक्ता होना बहुत ज़रूरी होता है। तो यही बताने का प्रयास किया गया कि यदि संगठन की पूरी जानकारी होगी, उसमें रुचि होगी और लगाव होगा, तभी हम जाके ये संप्रेषण के माध्यम से ही संभव है। शोध कार्य से पता चलता है कि संगठन का सफल संचालन तभी होता है जब उसमें काम करने वाले व्यक्ति सहयोग करें, ठीक है। यानी यहाँ पे बताने का प्रयास किया गया है कि शोध कार्य से पता चलता है कि संगठन का सफल संचालन तभी होता है जब उसमें काम करने वाले व्यक्ति का सहयोग करे और लोकतंत्र की यह पहली आवश्यकता है। यानी आपस में मिल मिला कर रहे, मिल मिला मतलब इन द सेंस कि सहयोग करे एक दूसरे का। सहयोग तब कर सकते हैं जब उनके माध्यम में संप्रेषण का अच्छा व्यवस्था होगी, ठीक है। यानी एक दूसरे की भावनाओं और विचारों को समझेंगे तभी सहयोग की भावना यहाँ पे उत्पन्न होगी। आवश्यकता है जनता प्रशासन से अधिक से अधिक मात्रा में जुड़े, इसलिए व्यापार तथा शासन दोनों ही क्षेत्रों में उत्तम संप्रेषण व्यवस्था होनी चाहिए। आज इसकी आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए सभी राज्य सरकारों ने सूचना एवं प्रसारण विभाग खोले हैं। इस प्रकार संप्रेषण के महत्व संबंधित स्पष्ट हो जाते हैं। संप्रेषण के महत्व को बात किया जाए POINT वाइज, संचार या संप्रेषण प्रशासनिक संगठन की रक्तधारा है। क्या बताया गया है कि संचार या फिर जिसे हम संप्रेषण कहते हैं तो ये क्या है, प्रशासनिक संगठन की रक्तधारा है, यानी बिना इसके प्रशासनिक संगठन नहीं चल सकता है। मेशफार के अनुसार कहा गया है कि मनुष्य जीवन के सभी पक्षों में संप्रेषण की क्रिया का एक केंद्रित तत्व है। क्या बताया गया है कि मनुष्य जो है वो जीवन के सभी पक्षों में, जीवन के सभी पक्षों में संप्रेषण की क्रिया का एक केंद्रित तत्व है। वहीं पिफनर ने क्या है, कहा है कि संचार को प्रबंध का हृदय, प्रबंध का हृदय बताया है। यहाँ पे क्या बताया है मेशफार के अनुसार कि मनुष्य जीवन के सभी पक्षों में संप्रेषण की क्रिया एक एक केंद्रित तत्व है, यानी जो संप्रेषण होती है वो मानव जीवन के केंद्र में है, ठीक है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। वही पिफनर ने क्या कहा कि संचार को प्रबंध का हृदय माना है। वही संचार को प्रभावित करने वाले तत्व कौन-कौन से होते हैं, इसको समझने का प्रयास कर लेते हैं। तो संचार को निम्नलिखित तत्व प्रभावित करते हैं, कौन-कौन से? संचार उपलब्ध साधनों से प्रभावित होता है। यदि संचार करने वाले व्यक्ति के पास आधुनिक तकनीकी है तब वह कम से कम लागत पर संदेश संचार कर सकता है। पहली बात यहाँ पे क्या बताने की कोशिश की गई है कि संचार उपलब्ध साधनों से प्रभावित होता है। यदि संचार करने वाले व्यक्ति के पास आधुनिक तकनीकी है तब वह कम से कम लागत पर संदेश संचार कर सकता है। जैसे मान लीजिए कि संदेश आपको एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के पास भेजना है, अब जितने आधुनिक हो गए आपके पास, जितनी अत्याधुनिक तकनीकी होगी उतना जल्दी जो है वो उतना स्पष्ट रूप से वो संदेश एक दूसरे से व्यक्ति के पास आसपास में संचार हो पाएगा। जैसे मेरे पास फ़ोन है तो मैंने आपको मैसेज किया, तो मेरे पास आधुनिक चीज़ें हैं, ठीक है, आधुनिक तकनीकी का इस्तेमाल करके मैंने मैसेज भेजा है, तो ये संदेश संचार कर सकता है। यानी संचार उपलब्ध साधनों से प्रभावित होता है। जो उपलब्ध साधन मतलब जिस साधन से आप भेज रहे हैं, यदि संचार करने वाले व्यक्ति के पास आधुनिक तकनीक है तब वह कम से कम लागत पर संदेश संचार कर सकता है। अब संचार उपक्रम के आकार से प्रभावित होता है। छोटे उपक्रम में संचार तीव्र एवं प्रभावशाली होता है। मान लीजिए कि एक कक्षा है, ठीक है, सौ विद्यार्थियों की एक कक्षा एक एक हज़ार विद्यार्थियों की एक कक्षा है, ठीक है। अब एक अध्यापक सौ विद्यार्थियों को बड़ी अच्छी तरीके से वो एनालिसिस करके कि हाँ बच्चों के समझ में आ रहा है वो पढ़ाएगा, ठीक है। अब वहीं एक हज़ार अगर एक स्टूडेंट है, एक हज़ार एक कक्षा में विद्यार्थी हैं, वहीं एक टीचर हो गया, तो वो सब पर ध्यान नहीं दे पाएगा, ठीक है, वो अपना सिर्फ पढ़ा के चला जाएगा। तो यहाँ पे संचार का जो है बताया जाए एक तरीके से संचार का बहुत अच्छा माध्यम नहीं हो पाया। तो संचार उपक्रम के आकार के प्रभावित करता है, आकार से प्रभावित होता है। छोटे उपक्रम में संचार तीव्र एवं प्रभावशाली होता है, ठीक, इस तरीके से संचार समझ सकते हैं। अब संचार देने वाले व्यक्ति व्यक्ति का स्वभाव, अभिरुचि, चरित्र, विश्वास आदि संचार को प्रभावित करता है। इस कारकों को प्रयोग लिखित एवं मौखिक संचार से अधिक होता है। यानी जो व्यक्ति जो संचार का माध्यम जो है, यानी जो वक्ता है एक तरीके से कहा जाए, उसका स्वभाव किस तरीके से है, यानी जब सरल स्वभाव का है तो बड़े आसानी से स्टूडेंट उसके उसको समझ लेंगे। जैसे विकास देवी कीर्ति सर हो गए दृष्टि के, ठीक है। अभिरुचि, चरित्र, विश्वास, उसका अभिरुचि किस तरीके की है, किसमें है, चरित्र उसका किस तरीके का, कैरेक्टर भी यहाँ पे डिफाइन होता है, विश्वास आदि संचार को प्रभावित करती है, ठीक है। अब इस कारक को प्रयोग लिखित और मौखिक संचार से अधिक होता है। अब संचार देने वाले व्यक्ति का अनुभव संचार को प्रभावित करता है, यानी संचार देने वाला व्यक्ति, संचार देने वाले व्यक्ति का जो अनुभव है वो संचार को प्रभावित करता है, यानी उसका जितना अनुभव होगा उसी के हिसाब से उसका प्रभावशाली यहाँ पे वक्ता भी होगा, यानी उसका संचार का माध्यम भी उतना प्रभावशाली होगा। अब व्यक्ति अपने अनुभव से कुशल पर लेखन की कला सीखता है और भविष्य में इसके प्रयोग प्रयोग से संचार को प्रभावित करता है। संचार प्राप्त करने वाले व्यक्ति की क्षमता, अनुभव, कुशलता आदि संचार को प्रभावित करती है। यहाँ पे क्या बताने का प्रयास किया गया कि संचार प्राप्त करने वाले व्यक्ति की जो क्षमता है, अनुभव है, कुशलता आदि संचार को प्रभावित करती है। जिस व्यक्ति तक संचार पहुंचाना है उसकी चतुरता अर्थात स्किल्स विशेष महत्व रखती है कि वह कितने कम समय में संचार प्राप्त कर लेता है, ठीक है। अब ये चीज़ें आप यहाँ पे समझने का प्रयास कीजिएगा। तो हमने क्या देखा, पहली चीज़ हमने देखा कि उपलब्ध साधनों पर यहाँ पे महत्वपूर्ण जो है डिपेंड करती है, उपलब्ध साधन आपके पास कौन-कौन से, किस माध्यम से आप संचार का माध्यम कहाँ पे भेज रहे हैं। दूसरा हमने क्या देखा कि संचार उपक्रम आकार प्रभावित करता है, यानी छोटे उपक्रम में जल्दी संचार होगा और बड़े उपक्रम में कम, ठीक है। अगला हमने क्या देखा कि जो संचार देने वाला व्यक्ति है उसका स्वभाव, अभिरुचि, चरित्र, विश्वास और आदि संचार को प्रभावित करते हैं। चौथा हमने क्या देखा कि उस देने वाले का अनुभव, यानी जो संचार देने वाले का अनुभव संचार को प्रभावित करता है, ठीक है। व्यक्ति अपने कुशल व्यक्ति अपने जो है अनुभव और से कुशल पर लेखन की कला सीखता है और भविष्य में इसके प्रयोग को संचार को प्रभावित करता है। ये बेसिकली यहाँ पे समझाने का प्रयास किया गया है कि अनुभव के माध्यम जो है, जो व्यक्ति का अनुभव है वह संचार को प्रभावित करेगा और संचार प्राप्त करने वाला व्यक्ति की क्षमता, अनुभव और कुशलता आदि संचार को प्रभावित करती हैं। जिस व्यक्ति तक संचार पहुंचाना है उसकी चतुरता अर्थात स्किल्स विशेष महत्व रखती है। वह कितने कम समय में संचार प्राप्त कर उसे कार्यकारी रूप देता है। ठीक है, तो ये चीज़ें आज, आज की इस कक्षा में हमने पढ़ी है। I think आपको समझ में आ गया होगा। संचार का अर्थ हमने समझने का प्रयास किया, संचार की परिभाषा, संचार के मुख्य विशेषताएं और संप्रेषण के क्या उद्देश्य हैं और संप्रेषण के महत्व को समझने का यहाँ पे हमने प्रयास किया। ठीक है, अगला हाँ संप्रेषण की उपयोगी किस तरीके से बनाया जा सकता है उसको हम यहाँ पे समझने का प्रयास करेंगे अगली कक्षा में। So thank you so much, keep loving, keep supporting and keep stay with us. Thank you so much.